Hello दोस्तों, मेरा नाम है vishal और आज हम लोग बात करने वाले हैं Music Production Course Lecture 20 में Delay के बारे में। Fruity Delay के बारे में आज हम लोग बात करेंगे, Fruity Delay 2 के बारे में। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना and press the bell icon. तो चलिए सबसे पहले हम लोग ओपन कर लेते हैं अपना fl studio. मैंने fl studio open कर लिया, मेक श्योर आप लोगों ने भी कर लिया होगा। सबसे पहले मैं बता दूं Delay मीन्स क्या होता है। Delay को हम एको बोल सकते हैं, जैसे कि हम पहाड़ पे बोल पहाड़ों पर जाते हैं और वहां पर चिल्लाते हैं कुछ भी, बदले में वहां से जो फीडबैक आता है उसको हम एको बोल, जिसको Delay भी कहा जाता है। तो ठीक है, सबसे पहले मैं यहाँ पर कोई सैंपल लगा लेता हूँ। हम इसे क्लैप की मदद से ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे, तो हम यहाँ से कोई क्लैप ले लेते हैं। ठीक है, ये क्लैप मैंने ले ली है। सिंपल मैंने इसको यहाँ पे लगाया, पैटर्न वन को मैं यहाँ पर लेकर के आया और मैंने इसको कर दिया यहाँ पे। वन में ये असाइन है ऑलरेडी, तो मैं चलूँगा अपने मिक्सर में। वन में मैं आया, यहाँ पर आप देखेंगे क्लैप लगी हुई है। तो चलिए अब हम यहाँ पे Delay लगा लेते हैं। मैं यहाँ पे एफ सर्च करता हूँ, fruity Delay देखते हैं। ये रहा fruity Delay 2, ये आ गया है हमारा fruity Delay। मैं यहाँ से ब्राउज़र को कर देता हूँ बंद। आप देखेंगे पहले हम सुनते हैं इसका इफेक्ट क्या आ रहा है। अभी मैंने कुछ भी नहीं छेड़ा है, बाय डिफ़ॉल्ट बस मैंने इसको लगाया है और आप देखेंगे फीडबैक में कैसा साउंड आ रहा है। ठीक है, यहाँ पर आप इसका कंट्रोल देख रहे हैं, यहाँ पर आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर आप जैसे कि यहाँ पे कुछ नहीं लगाते हैं, इसको बाय डिफ़ॉल्ट रखते हैं, तो आप यहाँ से भी इसको एडजस्ट कर सकते हैं। आप सुन के देखते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम यहाँ से भी इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये इसकी मेन नॉब है पूरे इफेक्ट की, और इसको यहाँ से हम यूज़ करके भी कर सकते हैं। तो ठीक है, अब हम Delay के एक एक नॉब के बारे में बात कर लेते हैं, कौन सी नॉब क्या काम करती है, ताकि हमें इजी रहे आगे काम करने में। तो फर्स्ट यहाँ पे आते हैं इनपुट, एक सेक्शन दे रखा है यहाँ पे। यहाँ पे आप देखेंगे इसकी फर्स्ट नॉब है पैनिंग। पैनिंग मीन्स जैसे कि आप लोग समझते हैं राइट एंड लेफ्ट। अगर मैं इसे लेफ्ट में कर दूंगा तो जो उसका फीडबैक है वो लेफ्ट में आएगा, मैं इसको राइट में कर दूंगा तो उसका फीडबैक राइट में आएगा। इसके साथ साथ हम लोग यहाँ से यहाँ पे भी देखते रहेंगे, इसके सिग्नल में यहाँ पर इसका आउटपुट दिखाएगा, लेफ्ट में आ रहा है सिग्नल या राइट में, तो यहाँ पे भी ध्यान रखते रहेंगे। इसको थोड़ा मैं नीचे कर देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से दिख सके। ठीक है, मिक्सर को बड़ा कर दिया है, तो मैंने इसको लेफ्ट पेन कर दिया है। मैं सुन के देखता हूँ कि क्या इफेक्ट आ रहा है। फर्स्ट जो मैंने क्लैप ऑन करी, अपने कीबोर्ड पे स्पेस दबाया, तो फर्स्ट जो साउंड आया वो मेरा ड्राई साउंड जो मेरे यहाँ पे लगा हुआ है क्लैप का फर्स्ट साउंड ये था। उसके बाद जो आया वो एको थी जो गूंज रहा था। तो देखते हैं दोबारा से सुन के।
एको साउंड आ रहा है, जो उसका एको साउंड आ रहा है वो आ रहा है लेफ्ट में। अगर मैं इसको राइट कर दूंगा तो ये साउंड आएगा राइट में। फर्स्ट जो था वो दोनों में आ रहा है क्योंकि वो फर्स्ट हमारा ड्राई सिग्नल था, उसके बाद जो आ रहा है वो है हमारा Delay सिग्नल। ये होती है इस पैनिंग की वॉल्यूम कि आपको कितनी एडजस्ट करनी है। मैं इसको कम रखता हूँ, इसको बढ़ा देता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं मैंने इसको राइट कर रखा है तो राइट में सुना रहा है, और वॉल्यूम इसकी यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं पैनिंग की, ठीक है। ये आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। ये हो गई। इसके आगे चलते हैं। अब एक सेक्शन आता है हमारा फीडबैक का। ये हमारा फीडबैक का सेक्शन है। फर्स्ट नॉर्मल है, नॉर्मल पे यहाँ पे चेक है, इसका मतलब आप जैसे इसको रखोगे, मैंने इसको बाय डिफ़ॉल्ट रखा तो ये दोनों में साउंड आएगा। ये नॉर्मल है तो हम इस पे रखेंगे तो जैसे साउंड है वैसे ही आएगा, जिधर पैन करेंगे उधर की तरफ ही पैनिंग का साउंड आएगा। तो ये होता है नॉर्मल। इसके बाद आता है इन्वर्ट। इन्वर्ट मीन्स करता है ये उसको उल्टा कर देता है। उल्टा सपोज अभी मैंने जो पैन कर रखा था लेफ्ट में तो वो लेफ्ट में साउंड कर रहा था, लेकिन अब मैंने इसको लेफ्ट कर दिया और यहाँ से कर दिया इन्वर्ट। तो मैं जब इसको प्ले करूँगा जो हमारी ड्राई साउंड आएगी वो फर्स्ट तो दोनों में आएगी, राइट एंड लेफ्ट में, लेकिन जो उसके बाद Delay आएगा वो लेफ्ट ना आकर के राइट में आएगा, क्योंकि मैंने यहाँ से इन्वर्ट कर रखा है इसको उल्टा। तो मैं सुनाता हूँ आपको, एक बार प्ले करके दिखाता हूँ। ये आप देख रहे हैं राइट में साउंड आ रहा है क्योंकि मैंने यहाँ से इन्वर्ट कर रखा है, और मैं इसको नॉर्मल कर दूंगा तो ये लेफ्ट में आएगा। इन्वर्ट कर दूंगा तो लेफ्ट वाला राइट में आएगा, और इसको यहाँ से राइट करूंगा तो साउंड आएगा लेफ्ट में, ठीक है। फिर आता है पिंग पोंग। पिंग पोंग क्या काम करता है? पिंग पोंग जो है हमारा ये लेफ्ट और राइट दोनों में साउंड देता है। मतलब एक अगर अब जैसे मैंने फर्स्ट पहले प्ले करा जो ड्राई साउंड आएगी वो दोनों में आएगी, उसके बाद जो हमारी वेट साउंड आएगी पहले वो आएगी लेफ्ट में, फिर आएगी राइट में, फिर आएगी लेफ्ट में, फिर आएगी राइट में, इस तरीके से। तो इस तरह से ये पिंग पोंग काम करता है। अभी मैंने इसको पैन नहीं कर रखा और अगर मैं प्ले करूँगा तो आप देखेंगे दोनों में सेम ही साउंड आएगी, मतलब कोई राइट लेफ्ट नहीं होगा, ठीक है। तो ये भी बिल्कुल सही आ रही है। अब लेकिन मैं इसको लेफ्ट कर देता हूँ, मैंने इसको कर दिया लेफ्ट। अब ये क्या करेगा, पिंग पोंग ऑन कर रखा है, लेफ्ट आपने कर दिया तो पहले साउंड जो आएगा हमारा राइट साइड में आएगा, अपोजिट आएगा। जैसे इन्वर्ट था वैसे ही पिंग पोंग भी है, अगर हम लेफ्ट में रखेंगे तो राइट में साउंड आएगा, लेकिन ये क्या करेगा, पहला राइट में आएगा, फिर दूसरा लेफ्ट में आएगा, फिर राइट में आएगा, फिर लेफ्ट में आएगा। तो सुनते हैं। अब मैं इसको राइट कर दूंगा तो पहले लेफ्ट में आएगा फिर राइट में आएगा।
ठीक है, तो ये होता है हमारा पिंग पोंग। ये नॉर्मल, वापस नॉर्मल पे आ गए। ये इसकी वॉल्यूम होती है, जो इसका फीडबैक है, जो Delay आ रही है, जो जो लेटेंसी आ रही है, या फिर जो बोले एको आ रही है, ये उसकी वॉल्यूम एडजस्ट करता है कि आपको कितनी वॉल्यूम चाहिए, मतलब कितनी वॉल्यूम। अगर मैं इसको इतना रखता हूँ तो अब सुनते हैं एक बार इसको पिंग पोंग पे करके। ये इसकी फीडबैक की वॉल्यूम जल्दी कम थी तो जल्दी वो चला गया। ठीक है, ये इसकी वॉल्यूम एडजस्ट करता है। इसकी एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, वॉल्यूम आप इतनी रखते हो तो ये साउंड तेज करेगा, जैसे जितनी वॉल्यूम बढ़ाओगे उतना ये साउंड करेगा, उतना ज़्यादा देर तक चलेगा इसका, जितना ज़्यादा वॉल्यूम रहेगा, क्योंकि धीरे धीरे एको का साउंड जाता है, तो जितना ज़्यादा इसका वॉल्यूम रहेगा उतना धीरे धीरे ये जाएगा, धीरे धीरे मतलब कम होगा और फिर लास्ट में जाके बंद होगा। लेकिन अगर हम इसको फुल कर देंगे तो ये बात ध्यान रखना, ये लूप बन जाएगा। ये तब तक बंद नहीं होगा जब तक आप इसको बंद नहीं करोगे साउंड को। एक बार सुनाता हूँ आपको, और ये कंटिन्यूस चलता रहेगा अगर हम इसकी वॉल्यूम को फुल रखते हैं तो। ठीक है, आप यहाँ पर देखेंगे ये बहुत धीरे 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 नीचे आ रहा था, बहुत धीरे धीरे, पता नहीं कब जा कर के ये यहाँ तक भी आता। ये मैटर करता है कि आप फीडबैक की वॉल्यूम कितनी रख रहे हो, जितनी ज़्यादा उसकी फीडबैक की वॉल्यूम रखोगे उतना ही धीरे धीरे उसका साउंड नीचे आएगा, एको धीरे धीरे ख़त्म होगा। ठीक है, ये होती है वॉल्यूम फीडबैक की। सेकंड, ये होता है हमारा कट ऑफ। अब कट ऑफ क्या काम करता है? Cut off it's a frequency knob. ये फ्रीक्वेंसी नॉब होती है, रिवर्ब वाले लेक्चर में भी बताया था फ्रीक्वेंसी के बारे में, हम जब EQ का लेक्चर आएगा तब बात करेंगे। अभी सिर्फ हम ये समझ लेते हैं, बेस से लेकर के हाई तक ऐसी फ्रीक्वेंसी है जो आप बूस्ट करना चाहते हैं, मतलब जो चाहते हैं फीडबैक में वो वाला साउंड आए। सपोज मैं इसको रखता हूँ अट्ठारह परसेंट, तो पहले जो था ये इतने पर क्या साउंड दे रहा था, एक बार सुन लेते हैं वापस से इसको। ठीक है, लो फ्रीक्वेंसी जो होती है, जैसे कि आ, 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 इस टाइप का जो साउंड है उसका फीडबैक आएगा, उसका एको आएगा। तो सुनते हैं, इसको बढ़ाते हैं थोड़ा।
तो ये फ्रिक-, ये फ्रीक्वेंसी होती है इसकी कि आपको कितनी फ्रीक्वेंसी रखनी है, मतलब कौन सी फ्रीक्वेंसी रखनी है जो आप चाहते हो कि उसका एको आए। अगर मैं फुल कर दूंगा तो मिड में आएगा, लो-, बिल्कुल डाउन कर दूंगा, बिल्कुल डाउन कर दोगे तो आवाज़ ही नहीं आएगी एको की। तो ये होती है हमारी कट ऑफ फ्रीक्वेंसी और ये उसकी वॉल्यूम फीडबैक की। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये होता है हमारा टाइम। अब टाइम क्या चीज़ होती है इसको थोड़ा समझना बहुत ज़रूरी है। मैंने इसका टाइम रखा यहाँ पे, आ, 10, मतलब कितनी देर बाद मेरा एको आएगा, फर्स्ट एको कितनी देर बाद आएगा और उसी के डिवाइड करके फिर दूसरा एको आएगा, फिर तीसरा एको आएगा। इस हिसाब से हमारी जो लेटेंसी या जो फीडबैक होता है वो उसी टाइमिंग के हिसाब से आता है। मैं यहाँ पे वन बाय एट कर लेता हूँ, राइट क्लिक करूँगा इस पर, सेट पे आया 8 स्टेप, इसकी कट ऑफ बढ़ाते हैं। तो कितना, कितना टाइम बाद आ रहा है, टुक टुक टुक, एक टाइमिंग सेट कर दी। मैं चाहता हूँ कि 2 सेकंड बाद दूसरी एको आए, फिर 2 सेकंड बाद दूसरी एको आए, 2 सेकंड बाद पहले एको आए, फिर 2 सेकंड बाद फिर एको आए। तो ये उसकी टाइमिंग होती है। आप जो टाइमिंग सेट करोगे उसी के हिसाब से जो एको है वो आएगी। इसको मैं फुल कर देता हूँ और सुनता हूँ। आप देख रहे हैं कितनी Delay, कितना देर बाद इसका फ्रीक्वेंसी आ रही है। यहाँ से वॉल्यूम थोड़ी बढ़ा के समझते हैं अच्छे से। तो इसी तरह से जितनी टाइमिंग आप इसकी रखोगे उसी हिसाब से इसका फीडबैक आएगा। अब मैं इसकी फीडबैक रखता हूँ यहाँ पे, चाहूँ तो मैं इसको नॉब से ऊपर नीचे करके भी रख सकता हूँ, और अगर आप इसको और अच्छे से अपने हिसाब से करना चाहते हैं कंट्रोल दबा करके आप इसकी नॉब को घुमाएंगे तो बहुत स्लो स्लो इसकी नॉब घूमेगी, ताकि आप यहाँ पे हिंट पैनल में देख सके कि कितनी टाइमिंग पर मेरे को इसकी नॉब को रखना है। ठीक है, मैंने इसकी नॉब को रखा यहाँ पे 10 पे, तो सुनते हैं कितनी कितनी देर बाद कितने स्टेप्स में उसकी फ्रीक्वेंसी आएगी, ये वो डिसाइड करता है। ठीक है, टाइमिंग रखता हूँ कम, मैंने रखी यहाँ पे 2, तो जैसे टक टक एकदम से आ जाएगी। अब देखते हैं, अब मैं इसकी टाइमिंग रखता हूँ 3, 4 रखते हैं, पाँच। अच्छा एक चीज़ और, ये ये राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट क्यों हो रहा है? क्योंकि मैंने ऐसे पिंग पोंग ऑन कर रखा है और पैनिंग कर रखी है। मैं इसको रीसेट करता हूँ ताकि आप एक में ही आपको सुनाई दे। नॉर्मल। और कितनी देर तक इसकी एको आती रहेगी ये इसकी वॉल्यूम डिसाइड करती है। तो वॉल्यूम जिस हिसाब से आप रखोगे उसी हिसाब से इसकी एको आएगी, क्योंकि जितनी कम वॉल्यूम रखोगे उतनी जल्दी जल्दी डाउन हो जाएगी, जितनी ज़्यादा रखोगे उतनी धीरे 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 वो नीचे उतरेगी। तो ये टाइमिंग आप देख सकते हैं, आपको कितनी टाइमिंग रखनी है। यहाँ से राइट क्लिक करके कुछ इसके वो भी दे रखे हैं कि जैसे मैंने वन बाई फोर पे सेट कर लिया तो ये ऑटोमेटिकली वन बाई फोर पे आ गया। मैं इसको प्ले करके देखता हूँ, जैसे कि तो इस हिसाब से इसकी टाइमिंग सेट की जाती है। अब ये ओ एफ एस क्या है? ओ एफ एस मीन्स होता है स्टीरियो ऑफसेट। स्टीरियो ऑफसेट का मतलब ये होता है कि मैंने यहाँ से पैनिंग कर दी, इसको कुछ भी नहीं करा, बस पैनिंग कर दी, और मैं अगर इसको लेफ्ट में कर दूंगा, ये इट्स कॉल्ड, ये भी एक तरह से पैनिंग ही है, ये स्टीरियो इफेक्ट के लिए होता है, इसको पैनिंग भी बोल सकते हैं। ऑफ साइड मीन्स वही कि जो फीडबैक का फीडबैक दे रहा है ये अपने राइट चैनल में, और मैं इसको लेफ्ट कर दूंगा तो ये लेफ्ट चैनल में देगा फीडबैक का फीडबैक। ठीक है, तो इस तरह से हम इसको यूज़ करते हैं। और ये लास्ट में आता है ड्राई। ठीक है, इसको मैं पहले रीसेट करके वापस लाता हूँ। और किसी भी नॉब को आपको ऐसे करके लगाने की भी ज़रूरत नहीं होती, simple right click reset, right click reset और right click reset and right click reset. ठीक है, और इसकी जैसे जैसे मैं नॉब बढ़ाऊंगा, फुल कर दूंगा, तो आप देखेंगे जो ड्राई सिग्नल है, जो हमारी क्लैप का एक्चुअल, एक्चुअल जो उसकी वॉल्यूम है वो बढ़ चुकी है। यहाँ से कम कर सकता हूँ मैं। ड्राई सिग्नल मीन्स हो गया हमारा जो एक्चुअल में क्लैप है उसकी वॉल्यूम को हम यहाँ से एडजस्ट करेंगे, और जो फीडबैक की वॉल्यूम है वो यहाँ से एडजस्ट करेंगे। पैनिंग की वॉल्यूम को हम यहाँ से एडजस्ट करते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है, इस पर ध्यान रखें। मेन जो चीज़ होती है तो ड्राई की वॉल्यूम और एक आपकी फीडबैक की वॉल्यूम और एक टाइमिंग, ये बहुत ज़रूरी तीन नॉब्स होती हैं। इनको आप ज़रूर बिल्कुल समझ करके लगाएं क्या क्या जितना कितना ज़रूरी है, ये चीज़ का ध्यान रखें। देखो मैं इसकी वॉल्यूम को करता हूँ फुल, तो देखेंगे आप ड्राई की कितनी ज़्यादा वॉल्यूम आएगी। बाद में जो आ रहा है वो फीडबैक है, मैं चाहूँ तो यहाँ से कम कर दूँ फीडबैक, ये लो और कम कर दिया। ठीक है, और यहाँ पे आप देखेंगे प्रीसेट, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे तो ये कुछ प्रीसेट्स दे रखे हैं। Delay यही काम करता है। तो ठीक है दोस्तों, कैसा लगा आप ट्यूटोरियल? अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना and press the bell icon. Thank you so much, keep supporting, love you all.